दोस्तो तुम्हारा attitude कैसा भी हो? कैसा आप भी? अगर इस वीडियो को देखने के बाद वो winning attitude नहीं बना, तो सीधा डिस लाइक मार देना पर अगर अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सबस्क्राइब करके ही जाना और एक request, वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि ये वीडियो आपका attitude change करने वाला है So let's start the video, दोस्तो attitude दो तरगा होता है, एक winners attitude और दूसरा होता है losers attitude जब Steve Jobs और उनकी team iPhone डिजाइन कर रहे थे, तब उनकी team ने एक phone बनाया, चोकि size में थोड़ा बड़ा था इस पर Steve Jobs ने अपने team को instructions दिये, इसे और slim बनाओ, पर team का कहना था, कि वो phone को इससे ज़्यादा slim नहीं बना सकते इस पर Steve Jobs ने side में पड़े एक fish tank में उस phone को डाल दिया Fish tank में phone को डालने के बाद, उससे कुछ bubbles बार आए और फिर Steve Jobs ने अपने team से कहा, अगर इस phone में हवा की लिए जगा है, तो इसका मतलब है, हम इसे और slim बना सकते है यह होता है winner's attitude, और दोस्तों यह कोई पैदाईशी नहीं आता, यह हमें खुद develop करना पड़ता है दोस्तों winning attitude बन्दे को वो नजरिया देता है, जिससे कि वो दुनिया को एक अलग नजर से देख पाता है और इसलिए जहाँ पर बाकियों को सिर्फ problems दिखते है, वहाँ यह बन्दा opportunity खोज लेता है एक बन्दा था, वो बोलने में हकलाता था, उसका सपना था कि उससे अक्टर बनना है पर उसके अकलानी की वज़र से उसे कहीं पर भी काम नहीं मिला पर जिद्धी बन्दे ने हार नहीं मानी, इसने खुद का एक शोब बनाया और उसमें वो बिना एक शब बोले, सिर्फ उसकी हरकतों से लोगों को असाता था और ये शोब सूपर डूपर हीट हुआ, लोगों नहीं इसे काफी पसंद भी किया अब तो शायद आप समझी गये होंगे, मैं बात कर रहा हूं मिस्टर बीन की अगर अपने अंदर की कमी की वज़े से इन्होंने हार मान ली होती तो कै ये दुनिया उन्हें अप्रिशेट करती? कभी नहीं दोस्तो प्रॉब्लम्स सब के लाइट में होती है जब तक आप जिंदा हो ये प्रॉब्लम्स रहेंगी पर उस प्रॉब्लम्स को कैसे देखना है ये आप पर डिपेंड होता है इसलिए सिचुएशन कितने भी खराब हो उसमें अची चीज़ डूढने की कोशिश करो क्योंकि मेरा एक्स्पिरियंस बोलता है कि प्रॉब्लम्स कभी अकेली नहीं आती वो अपने साथ बहुत सारी अपॉचुनिटीज भी लेकर आती है पर हमारा फॉकस प्रॉब्लम्स पर इतना होता है कि हम उस अपॉचुनिटी को देख ही नहीं बाते दोस्तो याद रखना ये दुनिया उनी लोगों को याद रखती है जो अपने प्रॉब्लम्स से लड़कर कुछ हट कर कर जाते है पर ना बाकियों को तो प्रॉब्लम्स खुद दबा दिता है जहां हम एक बार फेल हो गए तो हार माननेते है वाइस बंदे को तीस बार जॉब से रिजेक कर दिया गया था और यह कोई हाई प्रॉफाइल जॉब के लिए अपलाई नहीं कर रहा था एक वेटर के जॉब के लिए अपलाई कर रहा था फिर भी से रिजेक कर दिया गया पर इसके आटिट्यूड ने इसे हार नहीं मानने दी और इसने अपने हर फेलियोर को एक अलग नजर से दीखा उनसे सीखता गया और जिसे वेटर की जॉब के लिए रिजेक कर दिया गया था आज वही बंदा चाइना का सबसे अमीर इंसान है क्या पात है न यह होता है आटिट्यूड का पावर और दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना गलतिया उनी से होती है फेल वही होते है जो लोग ट्राइ करते है और इनकी गलतियों की कोज वही लोग करते है जो खुद कुछ नहीं करते इसलिए अपनी सोच अपना नजरिया अपना आटिट्यूड इतना पॉजिटिव रखो कि लाइफ में कितनी भी बड़ी प्राब्लम आने दो आप उससे भी भीड़ जाओगे अपने आटिट्यूड को पहार जैसा बना जिसे कि कोई बवंडर भी इलाना सके और फेलियोर को एकसेप्ट करना सीखो फेल सब होते है जो भी बंदाज काम्याब है वो कभी न कभी फेल हुआ था माइक्रोसॉप जैसी मल्टी बिलियन डॉलर्स की कंपनी बनाने वाले बिल गेट्स भी ट्राक और डेटा नाम की कंपनीज में फेल हो चुके है अमरिका के 16 प्रेसिडेंट अबराम लिंकन प्रेसिडेंट बनने से पहले बारा बार इलेक्शन हार चुके थे अगर इन लोगों ने पहले एक दो अटेंप्स में ही हार मानली होती तो शायद ही आज मैं आपको इनके बारे में बता पता इसलिए फेल्योर से डरो मत उनसे सीखो दोस्तों आप शौक हो जाओगे 90% लोग फेल होने के डर से कुछ नया ट्राई तक नहीं करते इसलिए फेल्योर को देखने का अपना नजरिया बदलो फेल होना कोई बुरी बात नहीं है हमेशा याद रखना आप अपने सक्सस से जादा फेल्योर से सीखते हो और ये 90% लोग वही की CPT लाइफ जीते है और जो बाकी के 10% लोग होते हैं ये कुछ हटके सूचते है और फेल्योर से लड़के कामियावी के लिए ट्राइ भी करते है और ये वही लोग है जो हमेशा भीड की वज़ा बनते है भीड का हिस्सा नहीं अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको 90% लोगों में शामिल होना है या फिर उन 10% लोगों में दोस्तो इस वीडियो का एम में हम एक बहुत ही अची स्टूरी से करेंगे एक गाव में एक बंदा रहता था जो कि बहुत शराब पीता था उसके दो बेटे थे जो रोज उसे इस हालत में देखते थे दस साल पाल पहला बेटा अपने पिता की तरह ही शराबी बन गया पर दूसरा बेटा I.E.S. ओफिसर बन गया जब दोनों से भी उनकी सिच्विशन का कारण पूछा गया तब दोनों का भी जवाब सेम ही था दोनों ने कहा आज मैं जो भी हूँ अपने पिता की वज़े से हूँ दोस्तों यहां प्रॉब्लम तो दोनों का भी सेम ही था पर उनके आटिजूड ने दोनों को अलग बना दिया प्रॉब्लम्स आ कामन बट आटिजूड मेंक्स दिफ्रेंस धिंक कॉन मैं इस विल्पावस्टार नियुड़ प्रॉब्लम्स आटिजूड प्रॉब्लमस आटिजूड प्रॉब्लमस